कि नासकार सच्रिकाल गुड़ वार्णिंग कैसे हो तैयारी कैसी चल रही है अच्छी चल रही होगी जिओग्राफी के दो टोपिक पूरे हो गए अब तीस राय और बड़िया लाग रहे हैं अच्छो लाग रहे हैं सब याद हो जाएगा अच्छा आतबा किताब है थोड़ किसी तरीके से बेच्छो मैं देखो आप कोई भी किताब खरीदो मेरी भी चेटक की आरवीडी के आती है वो भी खरीच सकते हो इसका मतलब मैं बार-बार वो नाम ले रहा हूं जब कोई चीज का बार-बार नाम लिया जाए यह भी एक परकार काइड है आपको लगेगा व अच्छी लगे तो लो नहीं लगे तो कोई बात नहीं है और वो चाल रहे हो नहीं है चल देखो आज जो टोपिक है वह है अपना मिट्टी मिट्टी ओं का अलग से अध्यन किया जाता है जिसे कहा जाता है पेडोलोजी यानि मृद्दा विज्ञान विश्वे मर्दा दिमस जो बच्छों आता है वो आता है पाँज दिसमबर को नॉर्मल चीज़े सब को आती है हमें पढ़नी है राजस्तान की मिट्टी ये कैसा टोपिक है अगर इसको आपने थोड़ा सा ढंक से समझा ना तो मुझे लगता है मिट्टी का टोपिक आप कंप्लीट कर दोगे कुछ इंगलीस नाम है वो आमकल देख ये अरावली ये तो सीधी बनाई दी अरावली बहुत इजी है मतलब मैं आप सिर्फ देखो और देखे आपको लगेगा कि वासर क्या करवाया है अपने सिर्फ देखो हो सकता है मिट्टी आपके समझ में आजे क्योंकि इन टोपिकों पहले मैं समझ लेता हूं पिर मैं उस अरावली की उप्तेका के अंदर है जिले देखें तो जो अरावली के जिले वो ही है शिरो ही है उदेपूर है पाली है खेर खलती जारा आधी जिले कोई अलग से क्योंकि इसका नहीं बनता है मिट्टी के आठ परकारों में आपका एक परकार तो हो गया अरावली परवत है अब आओ इधर किधर मुरुस्त तलके अदर देखो समस्ता जाईयोट आपरो उसके मैं टाइम लगाऊं तो यहां ना समझियों को बोर कर रहे आपाने हैं टाइम लगाना ज़रूरी है कि मिट्टी टोपिक है श्री परवतियत हो गई हासर हो गई अब इधर वारी साइड में इस साइड में किये रेती रेत है रेत पर नाम लिखने से क्या फाइदा आई एक लहर कुछ बचेगा नहीं तुमने पत्थर दिल हमको कहतो दिया, पत्थरों पे लिखोगे मिटे का नहीं, वा, क्या बात है, रेती रेत है, यानि मरुस्तल है, तो मैं इन मरुस्तली मिट्टी कह सकूँगे, हाँ सर कह क्यों को मरुस्तली मिट्टी कह सकूँगे, रेती रेत है, इसका मतलब सब जगए, वहीं मुरुष्तल सब जगए ओयो के टावरों आज की रेती नी आ थोड़ी सी ओगी बूरी थोड़ी सिंचाही सिंचुई होई जद आपको कलर बदली आपका नखरा बदल लिया जी आई थोड़ी सिंचाही मिली बूरी होगी बूरी के नाम का आगया पाच्छो रेती लो ल रेत आपको कलर चेंज करेंगे बूरी होगी बूरी होगी बिन दूसर कह दियो बूरी कह दियो शिरोजम मिट्टी कह दियो लेकिन बूरी का आगया सब्द रेती ली देख ली हो इंगो मतलब इस साइड में बाग और सिधर आपसे पूछ सकता है वो बूरी मिट्टी और य वूरी तो उत्तर बदल जाहीगा एक बार हम सिधे बूरी को छोड़े दोनुँपर्फूज दूर करनेगी हैं अब टावरो 88 खाले पाने की जिला क्यूं है? खारे पानी जीला ή pace नमक है नमक को मतलब बठेगी मिट्टी की ए लवण्य आलो जी लवण्य मिट्टी यानि एक परकार, दो परकार, तीन परकार एक पतादी चोथी परवर्ती है, चार परकार एक नाम ले लियो भूरी यानि थन मिट्यांग नाम नाम तो सीखी गया जिते और की ने भी सीख्या उतो अब आओ भूरी मिट्टी सर्वादिक चेतरफल पर यह है पूरे पस्वी मुरुस्तल में आराम से आप डीटेल कर दो पस्वी मुरुस्तल में सर्वादिक भूबाग पे इमकन केवे मोट्टा वे थोड़ा इक हातर बारी सावे ने जो पाणी निच्छे चले हो जा नमी विचारी रोग नहीं पाती है यानि नाइट्रोजन और कार्बन तत्रों की थोड़ी सिंगमा कमी हुए केलसीम फास्वोट की थोड़ी अधिकताव है जिला सगला लिग दियो फारे के राग है लिग दियो जैसल में रहे बाड में रहे बालोतरा है फलोती है जोदपुर ग्रामीन है विकानेर है नागोर है दीडवाना पुचा मन है जूझनू है शिक्कर है अनूप गड़ है गंगान गड़ है हनमान गड़ है सैलिग रहे बेटी का बाप सर एक मिटी त्यार होगए युमारे अब रेत बनी बूरी ध्यान रहे बूरी के आगे रेतीली सब्द देख ले ना वरना सिधा बूरी कि इस दी उत्तर दूसरा देगा इस मिटी के कई नाम है ग्रे पैंटेंट बूरो कलर दूसर इसे आप कह सकते हो दूसर मिटी भी कह सकते हो शिरोजम कह सकते हो रेत का छोटा टिल्ला जखावे नी बठाया थोड़ी सी बुरी कलर मोझे है रंगे वो ब्रोज है अब जिले ब्रोजम के इस देखेंगे व्याँ देखें तो एंग बीच बीच में जब पूरे जोधर्पुर्ग्राम मिट में रेती नी कई कई भुरी हो गई तो बैगा बैजिलाय पाचाहंँ यानि आमिट्टी जगी थोड़ी अच्छी है यह तो इतनी अच्छी नहीं फसल के लिए इनमें नाइट्रोजन तत्वोंगे अधिकता कांड उर्वरकता बढ़ जाईगी और केके वेगो इल्ली साइड में के वेजवार बाजरो मुग मोट बात अब बात आई बूरी बाई बहुत इंपोर्टेट बारिस को पाणी ज्यादानों वा मिट्टी भूर बूरी होजए है अगर नहीं याद रहे तो बैसे भूरी बैसे बनास बनास बेसीन में कौन सी मिट्टी पाई जाती है ये एक्जाम में प्रस्णाय था आपका गलत नहीं होना ची किसी का होगा है न पाणास नदी बहती है उस चेतर में भूरी मिट्टी है और भूरी गा रेतिली सब्दला जेया मुरुस्दलभाजी और रेत्मा जी को रेत्माजी वन हे सबसे पहले मैंने बताइ परवती बात खतम शीरोई के परवती धाल वाले धाले ważह उपते का है फिर बताइए रेत तिली पुरे मुरूस्थल में रेत होगी बूरी पूरे मुरूस्थण К baş होगी लबनियें जहाँ झीले भगे रहे, खारे पानी की वहाँ लबनियें मि मिट्टी भूरी बै बनास बै भूरी बात खरण अब आओगी में चीज अठे कन्फ्यूज हुजे एक चीज और रहे हैं इस साइड में टाबरों नदिया है बताओ है को नहीं हाँ सब्सक्राइब और नदी जट वह बठ है जकी मिट्टी वह जलोड मिट्टी या फिर कछारी भी कैसका दोमट भी कैसका जहां नदिया है वहाँ जल होगा जल होगा तो जलोड मिट्टी होगी तो सिधा सिधा नदिया सबसे ज़्यादा कौन से मैदान में थी कली बताया था पूरी मैदाने नदिया ही नदिया ही पूरी मैदान बानंगा वेसिन गए माई बेसिन गए एरे चंबल बेशीन गए एरे बनास बेशीन गए यानि जलोड मिटी कितनी मिटी यंग परकार होगे एक होगे दो गए तीन होगे चार होगे पांस होगे यह चटा पूरी मैदान में इंगमा नाइट्रोजन ये दिखता है और इंगमा कुण सा जे पूर ग्रामीन है एब एब जिला थे देखी लिए पूरी मैदान में खेर तरती जारा कोड़ कुद ले बैर में पूर दोसा है टॉक है स्वाइब आदो पूर है नंगापूर सीटी है करोल ल पाल यानि लाल-लाल लाल और काड़ो गड़ों कंफ्यूज करें एक लाल एक काड़ी लाल काड़ी लेकिन लाल सिरफ लाल-लाल को नहीं लाल जुक्यरी को रीष मागे पीड़ों भी जे ए घातर एक मिट्टी है लाल पीड़ी मिट्टी को नाम है लाल थोड़ सी लोमी भी होज़े है एक हातर एक मिट्टी है लाल लोमी काड़ी काड़ी होई है यानि अब जो कि मिट्टियां पर कार है लाल उसमझ दीते एक तो लाल लोमी मिट्टी है एक लाल पीड़ी मिट्टी है और एक काड़ी मिट्टी है बस तीन नहीं आद रहेतो कंफ्यूस दूर करों सब्सक्राइब के से काड़ी कैसे कोटा कैसे कपास काड़ी मिट्टी कोटा में पाईजाती reviews कपास के लिए उपियोग यह काड़ी मिट्टी है इसलिए काड़े बनेंगे बरतन काड़ा होता बलेक बलेक होता है पोट्री हो गया यान यहां पर जो मिट्टी है वो काडी है के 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 की यानि पूरे ने कूटा का मतलब पूरे आड़ोती से रहेतेगे। प्रीς GUY कियों है किए गarlी। सुकता ही दरार पड़ पड़ा ह है इसलिग सवते ही जोताई काली मिंठी यह या दो गने काली या रीगूर या मध्यम का ऐकी नाम अभ ले है अब देखो अत्कर चके मिंठी अंट मैं एल मिट्टी यह रिवन यह अल मतलब लाल है धीक है ठीक है अब देखो अब समझना है एक तो आपन देखनी है कि लाल पीडी गठे और एक लाल लूमी गठे है आदोनों समझना है यानि अब कि ये अठकर लाली लाल है अठकर काड़ी है यानि अठकर लाल है अठकर काड़ी है लाल भी मिली और काड़ी भी मिली तो फिर लाल का तो फिर गठे वेगी अरे जद लाल अठकर काड़ी अठकर वेगी ये कायंतरी लाल काड़ी गठे वेगी इन्ना रावली इन्ना मालवागों बागे हैं पोटास यह देखता है फिर कुन सा जिला अठला जिला सारा देख लिए चितोड़ गठे सापुरा हो जाएगा आपका प्राजसमंद हो जाएगा उदेपूर हो जाएगा यह जिली यह तो छोड़ो पहाड लाल दिखे यह आदरो और अठकर लाल मिट्टी उपर खाड़ी आ होईगी अब दो मिट्टी की लाल पीड़ी और लाल लोगनी बस अंसुज़ए अब देखने हैं आपने लाल पीड़ लोग साइडी मात्रा वैतर तो जिली आखने देखो लाल पीड़ी फी उपर है बस आदब और तो लिग दो पी ऊपर वाड़ी दिली और निचे लिख दो लाल लो में ऐल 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 बस यह याद राखना उपर वाड़े जिले में तो है लाल पीड़ी को लाल पाड़ हो है और फिर पीड़ा हो गया लाल पीड़ी उपर लाल लो में ऐल ऐल यह लिचे बस ऐसे याद कर लो लास्ट यही बचे लाल प पुर है इसमें शिरोई है करोली है यह जिले भीलवाडा है सापुरा है टॉप है अजमेर केकडी यह और कौण शी बची लाल लोम्मी बिटी यह भूती सी आप ही लिग दियो यह कायंतरी चटानों से बनी है लो है तत्वय की अधिकता होती है वो लाल हो गया अधिकता हो फस यह हो गई रेतिली मिटी ठीक है सर हो गई रेत है भूरी भूरी रेतिली यही रेत में लमण है लमण यह मिटी तीन मिटीयों के परकार सिदे सिदे हो परवतों में लाल होती है बात खतब जहां जल ज्यादा है वो जलोड अराम से बता दोगे जलोड मिटी पूर्वी मैद अब बात है काड़ी मिटी तो ये रही काड़ी मिटी कोटा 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 बुंदी बाराज हलावार काड़ी मिटी एल लिको एल लिको एल लिको एल लिको सब जगह एल लिको यहां भी एल लिको पी उपर है पी उपर कर दो ये लाल पीडी है ये लाल लोमी है इन दोनों को मिलाओगे तो लाल काड़ी बढ़ेगी जो इज़ी लोग क्ये कुन समझ मैं है मैं था नाबुचुम क्ये कुन समझ मैं हो अब भी अगर थार मिट्टी समझ मैं नहीं आए तो आणी गूल अब मिट्टी ओक और परकार बचेंगे आज के लिए एक लाइए क्पूआ प्रवनाओी मैं है तो क्ये भी बचिता है लाइए बचेंगे लाइए भी ओक ले लाइए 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 ऒुर लाइए तो